नमस्कार, NDTV Rajasthan में आपका स्वागत है। मैं हूं मनोरंजन भारती और आप देख रहे हैं आज का मुद्दा। आज का मुद्दा क्या है? आज का मुद्दा है कि किसान जो है अभी भी जो है अपना आंदोलन जारी रखे हैं। मांगों को लेकर किसान और केंद्र सरकार के बीच लगातार बातचीत का दौर जारी है, लेकिन अभी तक बात नहीं बनी है। राजस्थान से सटा पंजाब-हरियाणा बॉर्डर लगातार 3 दिन से जो है बंद है। किसान दिल्ली कूच करने की तैयारी में जुटे हैं। हनुमानगढ़, श्रीगंगानगर, अनूपगढ़ में कुछ स्थानों पर किसानों ने प्रदर्शन भी किया। पुलिस प्रशासन ने इंटर स्टेट बॉर्डर पर सिक्योरिटी बढ़ा दी है। सरकारी बसें स्टेट बॉर्डर को क्रॉस नहीं कर पा रही है। राजस्थान पुलिस प्राइवेट वाहनों की भी कड़ी चेकिंग कर रही है। पंजाब और हरियाणा के रास्ते किसानों के, के दिल्ली में एंट्री करने की आशंकाओं के बीच संवेदनशील नाकों पर डिप्टी स्तर के अधिकारियों की मौजूदगी में बड़ी बड़ी संख्या में पुलिस के जवान मौजूद हैं। इस बीच राजस्थान कांग्रेस के प्रभारी सुखजिंदर रंधावा और पीसीसी चीफ यानी प्रदेश अध्यक्ष डोटासरा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि राहुल गांधी ने कहा है कांग्रेस आएगी तो हम MSP पर लीगल गारंटी देंगे, स्वामीनाथन रिपोर्ट को लागू करेंगे। मात्र 500 रुपये किसान को सम्मान निधि के नाम पर केंद्र सरकार दे रही है, क्या अन्नदाता को भिखारी समझते हैं। 2014 में प्रधानमंत्री मोदी को जब पीएम का उम्मीदवार बनाया गया था तो घोषणा पत्र में लिखा था कि किसानों की उनको उनकी लागत का 1.5 गुना पैसा मिलना चाहिए, हम सुनिश्चित करेंगे। ये बात वो 10 साल में नहीं कर पाए। पीएम ने 2016 में कहा था कि 2022 तक हम किसानों की आमदनी को दोगुना करेंगे, जो आज तक नहीं हुई है।
और हमारे नेता राहुल गांधी जी और हमारे अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के हमारे अध्यक्ष आदरणीय खड़गे साहब ने बहुत ही स्पष्ट शब्दों में ये कह दिया है कि हम हमारी सरकार आते ही हम लोग किसान के लिए MSP लागू करेंगे। ये एक बहुत बड़ी बात है जिसका हम सब लोग स्वागत करते हैं, किसानों ने स्वागत किया है। और कांग्रेस पार्टी के लिए यह है कि जो कहते हैं वो करते हैं। पहले भी किसानों के बहत्तर हजार करोड़ के कर्जे माफ किए हैं और मैं समझता हूं कि अब भी हमने जो कहा है वो करके हम लोग दिखाएंगे। आज जो Kisan Andolan कर रहे हैं उनके साथ में किस प्रकार से बर्बरतापूर्वक कार्रवाई की जा रही है, जैसे आतंकवादियों के खिलाफ ही नहीं की जा सकती और जो आ, पाकिस्तान है जहां से आतंकवाद आता है उनके खिलाफ ही इस तरीके की कार्रवाई नहीं होती, ऐसी किसानों के साथ में हो रही है। तो मेरा कहने का मतलब है कि जब पहले जो शहीद हो गए उनका मुआवजा नहीं, जो वायदा इन्होंने लिखित में देश के प्रधानमंत्री जी के कृषि मंत्री ने और सरकार ने, भारत सरकार के अधिकारियों ने किया, उस पर काम नहीं।
MSP के बारे में अब तक 10 साल में मोदी जी ने कहीं किसी तरीके का कोई एक्शन इन्होंने दिखाया नहीं, ये भी बात हम सब के सामने है। और अब तो हद हो गई, जब वो पूछ रहे हैं कि उस कमेटी का क्या हुआ, तो देश के प्रधानमंत्री या भारतीय जनता पार्टी ये कह रही है कि आनन फानन में कानून नहीं बन सकता। MSP का कानून के लिए बहुत समय चाहिए, ये बहुत जटिल बात है। तो हम लोग पूछना चाह रहे हैं इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से कि देश के प्रधानमंत्री जी ये बता दीजिए कि फिर किसान के हक का MSP का कानून बनाना बहुत जटिल है और बहुत समय लगता है, तो आपने ये तीन काले कानून जो किसानों पे थोपे थे <clears throat> वो किसके हित के लिए बनाए थे?
दूसरी ओर पंजाब और हरियाणा के sambhu border पर डटे प्रदर्शनकारियों और केंद्र सरकार के बीच बातचीत में सरकार की ओर से केंद्रीय मंत्री arjun munda, piyush goyal और nityanand rai शामिल हैं। किसान नेता सरवन सिंह पंढेर ने कहा कि बैठक होने तक किसान आगे नहीं बैठेंगे। बैठक में सरकार की ओर से जो भी प्रस्ताव आएगा उस प्रस्ताव पर मंच पर चर्चा करेंगे। चर्चा के बाद जो है किसान अगले कदम का फैसला करेंगे। प्रदर्शनकारी MSP की कानूनी गारंटी सहित अपनी मांगों पर अड़े हैं। इससे पहले दोनों पक्षों की दो बातचीत जो है वो बेनतीजा रही। प्रदर्शनकारियों ने 13 फरवरी को दिल्ली कूच शुरू किया था, जिसके बाद किसानों को sambhu border पर रोक दिया गया।
मैं इस वक्त दिल्ली के सिंघू बॉर्डर पर मौजूद हूं और यहां पर आप देख सकते हैं कि आज तीसरे दिन के क्या हालात हैं। ये देखिए, एक तरीके से डंपर यहां पर खड़े कर दिए गए हैं। जो डंपर मिट्टी और बालू ढोने के काम आते थे उनको भी यहां पर डंपर को खड़ा कर दिया है। सर्विस रोड अगर इसके नीचे, ये आप देखिए जीटी करनाल रोड है जिस पर मैं चल रहा हूं, इसके नीचे सर्विस रोड है। पिछली बार ये सर्विस रोड थोड़ी सी खुली थी, लोग आ जा सकते थे, लेकिन इस बार आप देखिए कि सर्विस रोड को भी पूरी तरीके से बंद कर दिया गया है। यहाँ भी मिट्टी से भरकर डंपर को खड़ा कर दिया गया है ताकि जो आंदोलनकारी किसान हैं वो ना आने पाएं। इधर आप देखिए कि बड़े-बड़े कंटेनर जो है वो रख दिए गए हैं और इन कंटेनर्स में मिट्टी भर दी गई है ताकि ये भारी रहें। और जो ये नाकेबंदी है, जो मोर्चाबंदी है, वो काफ़ी जो है इस बार मजबूत लगाई गई है। सीसीटीवी कैमरे, बड़े-बड़े हाईटेक सीसीटीवी कैमरे लगाए गए हैं ताकि स्थिति के हालात के जो नज़र रखी जा सके सीसीटीवी कैमरों के ज़रिए। ये पूरे यहाँ पर कंटेनर रखे गए हैं मिट्टी में भर के। तमाम सारी जो गाड़ियां हैं, कंडम गाड़ियां हैं दिल्ली पुलिस की, उसको भी खींच के लेकर आकर यहाँ पर रख दिया गया है ताकि ये भी अवरोध का काम करें। देखिए, अवरोध अवरोध खड़ा करने के लिए तमाम सारे उपाय कर रखे हैं दिल्ली पुलिस ने। रोलर यहाँ पे खड़ा कर दिया है, बाड़बंदी पूरी तरीके से कर दी गई है दोनों तरफ।
तो रवीश ये जानकारी दे रहे थे कि क्या बॉर्डर पे जो पुलिस ने इंतजाम किए हैं। हमारे साथ रमेश ठाकुर जी जुड़ गए हैं, पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, और हमारे दो सहयोगी मनीष शर्मा हनुमानगढ़ से और कुलदीप जो हैं वो श्रीगंगानगर से जुड़ गए, उनके साथ चलते हैं। पहले मनीष, आप बताइए क्या स्थिति है वहां पर?
हनुमानगढ़ जिले को
आपकी आव-, आपकी आवाज़ अनम्यूट करिए, आपकी आवाज़ नहीं आ रही है। कुलदीप के पास तब तक चलते हैं। कुलदीप, आप श्रीगंगानगर में है, क्या यहाँ पे किसानों के प्रोटेस्ट का क्या हाल है?
देखिए, श्री गंगानगर के अंदर जो किसानों का प्रोटेस्ट है वो लगातार जारी है। ग्यारह फरवरी से 20 फरवरी तक जो धारा 144 लगाई गई है उसका असर है वो साफ तौर पे दिख रहा है।
नहीं, नहीं दे, दे रही है।
हालांकि पिछले तीन दिनों से जो राजस्थान पंजाब बॉर्डर है वो जाम है, लेकिन हिंदूमल कोट बॉर्डर और साधुवाली बॉर्डर को लगातार जाम रखा गया है। जो सादुल शहर के नजदीक पतली चेक पोस्ट है उसको खोल दिया गया है और हिंदूमल कोट और साधुवाली चेक पोस्ट का जो सारा ट्रैफिक है वो इधर से डाइवर्ट किया गया है। हमारी पुलिस अधिकारियों से बात हुई है, उन्होंने कहा कि यदि किसानों का कोई भी बड़ा मूवमेंट होता है तो पतली चेक पोस्ट को भी बंद कर दिया जाएगा ताकि किसी भी तरह का जो कानून व्यवस्था है वो ना बिगड़े। हालांकि एक बड़ा अपडेट ये आया है कि कल जो भारत बंद का आह्वान किया गया था उसके तहत किसानों की और प्रशासन की लगातार बातचीत हो रही है और अब माना यह जा रहा है कि कल जो भारत बंद है उसको नहीं किया जाएगा। हमारे साथ कुछ किसान भी मौजूद हैं, अखिल भारतीय किसान सभा के तहसील अध्यक्ष हैं कौर सिंह जी। सर, आपसे जानना चाहूंगा कि कल भारत बंद का आह्वान किया गया था, उसके अंदर क्या अपडेट आपके पास?
कल जो भारत बंद के तहत ग्राम जो किसान हैं वो मंडियों के अंदर अपनी जिन्स नहीं लेकर आएंगे, ना दूध लेकर आएंगे, ना कोई सब्जियां लेकर आएंगे। और जहां सादुल शहर में व्यापार मंडल ने भी अपना समर्थन दिया है और उस व्यापार मंडल ने अपने समर्थन में ये कहा है कि वो किसी प्रकार की कोई भी जिन्स की नीलामी, जिसकी जो है वो नीलामी नहीं करेंगे।
सड़कें जाम करने के बारे में क्या कुछ है?
सड़कें जाम का कोई प्रोग्राम नहीं है। इसके तहत हम महामहिम राष्ट्रपति जी के को ज्ञापन सौंपेंगे और जो बारह मांगे हैं किसानों की उसके तहत।
कुलदीप,
जी बिल्कुल, जी जी
कुलदीप, आप इनसे पूछिए कि जो आम जनता को परेशानी हो रही है उसका क्या?
जी बिल्कुल। आ, हमारे जो दर्शक हैं वो ये भी जानना चाह रहे हैं कि पिछले तीन दिनों से राजस्थान पंजाब बॉर्डर जाम है, यात्रियों को भारी परेशानी हो रही है, इसको लेके क्या कहना चाहेंगे?
देखो जी, ये हम किसानों ने तो कोई रोड जाम की नहीं है। ये जो रोड जाम की हुई है ये किसान सरकार की तरफ से जाम की गई है। हम तो खुद चाहते हैं कि जो सरकारों सरकार से मांग की गई थी, हमारी जो मांगे थी किसानों की, वो उन्होंने दो साल पहले कहा था कि आपकी मांगें पूरी हो गई है, आप घरों को चले जाओ। उसके तहत किसान अपने घरों को आ गए थे दिल्ली से, और उसके बाद उनकी मांगी मानी हुई जो मांगे हैं उसको भी वो लागू नहीं कर रहे। तो अब किसान परेशान होकर दो साल बाद अपनी वही मांगे को लेकर वो दिल्ली कूच कर रहे हैं निहत्थे, बिना किसी हथियार के, और उनको खालिस्तान और पाकिस्तानी बताया जा रहा है।
चलिए मैं, मैं, मैं
बिल्कुल, हमारे साथ कुछ और भी किसान मौजूद हैं, आपसे भी। जी जी।
एक मिनट एक मिनट कुलदीप आता हूं मैं, कुलदीप आता हूं आपके पास। मनीष के पास चलेंगे। उम्मीद करता हूं मनीष की ऑडियो ठीक होगी, लेकिन एक कमेंट रमेश जी से लेना चाहूंगा। रमेश जी, आप देख रहे हैं हमारे सहयोगी अलग अलग डिस्ट्रिक्ट में खड़े हैं, किसानों की समस्या, लेकिन आम पब्लिक की भी तो समस्या है ना फिर तो ये डेडलॉक तो बढ़ता जा रहा है, आपको क्या लगता है इससे?
नहीं मनोरंजन जी, आम आदमी की तो बात छोड़ो, आज से बोर्ड की परीक्षाएं शुरू हो गई हैं, धारा 144 लगाई हुई है, इंटरनेट सेवाएं बंद हुई हैं, क्योंकि इस समय बच्चों का पढ़ने का सबसे ज्यादा जो सशक्त माध्यम कहा जाता है वो इंटरनेट होता है, मोबाइल फोन होते हैं, लैपटॉप होते हैं।
जी।
जब इंटरनेट नहीं है तो ये मानवीय पहलू है, उसको आपने इस तरीके से ऐसे जकड़ दिया है। और जो चीजें, जो तस्वीरें सामने दिखाई दे रही हैं, उन रोडों पे आप अगर सही से आप देखो तो आ, किसानों की तरफ से जो अवरोध है वो कम दिखाई देगा आपको। कंटेनर और जो पुरानी गाड़ियां और जिस तरीके से कीले लोहे के सारा, ये सारा आपको प्रशासन की तरफ से दिखाई देता है। एक तरफ तो आप बातचीत का आगे चीजें बढ़ा रहे हो और दूसरी तरफ आपकी जो तैयारियां हैं, इतनी सशक्त आप तैयारियां करते हुए जा रहे हो। अर्धसैनिक बल पंद्रह हजार थे, तीन हजार आपने और बढ़ा दिया, आज अठारह हजार कर दिए गए हैं और पत्थर लाके फिर आप लगाए जा रहे हो। सर्विस लेन जो खाली होती थी उसको भी आपने पाट दिया है। तो ये चीजें आपको दिखाती हैं कि जो आप आज पांच बजे जो वार्ता करने जा रहे हो वो सिर्फ ढकोसला है और आपके जो मन में है वो ही आप करना चाह रहे हो। अब रही बात MSP का जो पुराना मामला है, ये देखो, ये अभी मैं किसी चैनल पे और बात हो रही थी, एक सीनियर मंत्री भी थे, तो आमने सामने जब हम लोग बात कर रहे थे स्क्रीन पे, तो मैंने कहा कि MSP पे दिक्कत आपको कहाँ है? उन्होंने कहा हमें कोई दिक्कत नहीं है। तो मैंने कहा फिर लागू करो ये चीजें। सबसे बड़ी जो किसानों की जो मांग है वो MSP की तो है। अब आप पच्चीस सौ रुपए अगर गेहूं के एक कुंटल का आप रेट तय कर देते हो, आपने तो पिंड छुड़ा दिया कि हमने पच्चीस सौ रुपए का एक कुंटल का हमने तय कर दिया। वो किसान जब मंडियों में जाता है और जब गैर मंडियों में जाता है वो अठारह सौ में बिकता है, सत्रह सौ में बिकता है। उसमें बीच के जितने भी बिचौलिए हैं, दलाल हैं, वो खाते हैं। क्या ये सरकारों को नहीं दिखता है?
जरूर
और कई जगह की मंडियां आप लोगों ने खत्म कर दी हैं, उस मंडियों को भी चालू करो।
ठीक है, लेकिन
तो चीजें एक नहीं कई सारी चीजें हैं जिसपे सरकार को ये कंफ्लिक्ट बीच में हो रहा है उसको पूरा करना चाहिए। मुझे लगता नहीं है मनोरंजन जी की आज की जो वार्ता हो रही है वो कोई इसमें नतीजा निकलेगा।
सर
चीजें मुझे लग रहा है ऐसी ही बढ़ती रहेंगी। जी
जी मनीष आपके पास आता हूं, लेकिन पुष्पेंद्र जी हमारे साथ जुड़ गए, किसान नेता है। क्या आपको लगता है पुष्पेंद्र जी आज के बातचीत में कोई नतीजा निकलेगा?
देखिए मनोरंजन जी, ये दो साल से सिलसिला इस सरकार के साथ चल रहा है। दो साल पहले जो वायदे किए गए थे उन्होंने पूरे नहीं किए। यदि पूरा कर देते तो ये दिल्ली मार्च करने की दोबारा से जो है किसानों को आवश्यकता नहीं पड़ती। अब हमें आशा तो है कि कुछ ना कुछ नतीजा यदि सरकार गंभीर होगी तो निकल सकता है, और यदि सरकार जैसा अभी तक हील हवाला करने की कोशिश कर रही है या अटकाने लटकाने और भटकाने की काम कर रही है, उसी तरीके से जिस तरीके से समिति में काम हुआ, जो समिति बनाई थी इन्हीं मुद्दों पर जब किसान आंदोलन समाप्त हुआ था, आश्वासन दिया गया था इस समिति के माध्यम से सारी आपकी बाकी समस्याओं का हल कर लिया जाएगा, आप अपने घर निश्चिंत होकर के चले जाइए। उस चीज को लगभग जो है डेढ़ साल दो साल बीत चुका है। तो अब हमें अब भी ये जो कॉल दी गई थी उसके बाद भी डेढ़ दो महीने बाद जब संसद का आखिरी सत्र इस पूरे टर्म का, पांच साल की टर्म का जो संसद का आखिरी सत्र का आखिरी दिन बीत गया दस फरवरी को, उसके बाद भी क्या हम इसमें प्रोटेस्ट नहीं करते? तब जाकर के अब इन्होंने वार्ता की है, एक तरफ वार्ता कर रहे हैं।
क्या पुष्पेंद्र जी, मेरा सवाल है, क्या मेरा सवाल है क्या किसान संगठन खुले मन से जा रहा है इस बैठक में? क्या हम उम्मीद करें किसी भी चीज की?
बिल्कुल, हम तो खुले मन से जा रहे हैं। हमारी मांग बहुत स्पष्ट है। सी टू प्लस फिफ्टी परसेंट के अनुसार जो स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट थी उसके अनुसार हमारी फसलों के दाम तय कर दिए जाएं, उसकी लीगल गारंटी दे दी जाए, किसानों का कर्जा माफ हो और मुकदमे वापसी हो। तमाम मांगे हमने लिखित में इनको पहले से ही दे दी हैं। इस पर दो राउंड की वार्ता हो गई है। अब ये गंभीर होंगे तो हो जाएगा। और जिस तरीके से ये एक तरफ वार्ता करते हैं, दूसरी तरफ जो है रबड़ बुलेट फायर फायर कर रहे हैं और उसके साथ साथ जो है आंसू गैस के गोले फायर कर रहे हैं, उस हिसाब से जो है उस हिसाब से <clears throat> ये जो है करना ठीक नहीं है।
लेकिन लेकिन पुष्पेंद्र जी, एक सवाल ये भी है, एक सवाल ये भी है, वो भी आपसे वो उसका उत्तर लेना जरूरी है कि जो इससे दिक्कत हो रही है, अभी रमेश जी भी हमारे साथ हैं, पॉलिटिकल एनालिस्ट, उनका कहना था कि चलिए मांगे ठीक है, आपकी मांगों पर किसी को एतराज नहीं है, आपके वजह से इंटरनेट बंद कर दे कर दिया गया, बोर्ड के एग्जाम शुरू हो गए, बच्चों की पढ़ाई पे असर पड़ेगा, वो वो एग्जाम देने जाते हैं, बैरिकेडिंग होती है, आप कहेंगे आपने बैरिकेडिंग नहीं की है, पुलिस ने की है, पुलिस तो एहतियात के तौर पे करेगी ही कानून व्यवस्था के लिए, इस खामियाजा जो है आम जनता को आम जनता को भुगतना पड़ रहा है।
और जी नहीं, देखिए, कानून व्यवस्था शांतिपूर्ण तरीके से आंदोलन पूरा पंजाब क्रॉस करके हम आ गए। कौन से अधिकार के तहत जो है हरियाणा गवर्नमेंट ने हमें वहां ब्लॉकेड किया है? आपने अंतर्राष्ट्रीय उसको बॉर्डर बना दिया है। नेशनल हाईवे का मतलब होता है कि उसके ऊपर राज्य सरकार का कोई इख्तियार नहीं है, वो दिल्ली आने का रास्ता है हमारा, उड़ के तो आ नहीं सकते। तो ये चाहे बाड़ेबंदी की गई हो, किलेबंदी की गई हो, अभी तक दिल्ली से 200 किलोमीटर दूर किसान बैठे हैं, आपके दर्शकों के लिए मैं बता दूं, लेकिन सारी दिल्ली को आपने छावनी बना दिया है। तो इस तरीके के जो हाई हैंडेडनेस है, आज तक 75 साल आजादी के हो गए, आप भी बहुत सीनियर जर्नलिस्ट हैं, आपको सारा आपने आंदोलन कवर किए हैं, देखे हैं अपनी आंखों से।
आप बताइए कौन से आंदोलन में इस तरीके से कील कांटे गाड़ करके जो है आंदोलनकारियों को रोकने का काम किया गया?
लेकिन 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 खामियाजा तो लोग लोग भुगतेंगे ना, जैसे इंटरनेट बंद कर दी गई है एहतियात के तौर पे, अब बच्चों का एग्जाम है, मेरा सवाल वो था।
नहीं तो ये तो सरकार कर रही है ना जी, हम तो चाह रहे हैं खोल दें इंटरनेट। दिल्ली में जैसे सारे देश के लोग प्रदर्शन करने के लिए फ्री हैं, रामलीला मैदान है या अन्य स्थान है, वो हमें उपलब्ध कराया जाए। और क्योंकि ये मुद्दा दिल्ली में बैठी हुई केंद्र सरकार से संबंधित है, तो हिमालय में जाकर के या रेगिस्तान में जाकर के तो प्रदर्शन हो नहीं सकता, दिल्ली आएंगे। आप मसला हल कर देते, दो साल का आपको टाइम दिया गया था, आपने
तो चुनाव के चुनाव के समय ही प्रदर्शन क्यों होते हैं पुष्पेंद्र जी?
चुनाव के समय तो राम मंदिर का उद्घाटन भी किया, अधूरे मंदिर का, क्यों किया भाई उन्होंने? देखिए चुनाव के समय बात नहीं है, सारा संसद का सत्र जब लास्ट सत्र भी समाप्त हो गया, लास्ट मौका भी आपको कानून पास करने का आपने खत्म कर दिया, उसके बाद भी हम यहाँ नहीं आएंगे क्या? हम पूछेंगे सरकार से, फिर तो इनका टर्म ही खत्म हो जाएगा। हो सकता है सरकार
नहीं तो एक एक सत्र पहले करना था, एक सत्र पहले शायद दबाव बनाते तो शायद अंतिम सत्र में कुछ हो जाता।
बार बार ये चीजें हुई हैं, अभी भी ये स्पेशल सत्र बुला करके इसको कर सकते हैं। इनके पास जब काले कानून ये लाए थे तीन, तब तो आनन फानन में ले आए, कोविड काल में ले आए, बिना किसी चर्चा के उसको पास करा दिया।
चलिए
तो सरकार की मंशा कुछ काम करने की होती है तो वो होता है, और ना करने की हो तो इसी तरीके से हीला हवाली और जो है लटकाने का काम होता है।
चलिए ठीक है,
जी।
चलिए पुष्पेंद्र पुष्पेंद्र जी बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे कहा गया कि आपको कहीं जाना है, आपको रोका गया। हम रमेश जी आपके पास आऊंगा, लेकिन मनीष बहुत देर से इंतजार कर रहे हैं, मनीष के पास चलते हैं। मनीष आप बताइए वहां पर क्या स्थिति है हनुमानगढ़ की?
जी बिल्कुल, मैं जिले की अंतर्राज्यीय जो सड़क है उसके ऊपर खड़ा हूँ। यहाँ से संगरिया क्षेत्र के रतनपुरा नाका है, आधा किलोमीटर आगे। जब क्षेत्र के जो किसान थे जब दिल्ली जाने के लिए यहाँ से निकले तो उन्हें उस नाके पर रोक दिया गया और आक्रोशित जो किसान है वो यहाँ धरने पर बैठ गए हैं। किसानों का साफ तौर पर कहना है कि जब तक उन्हें दिल्ली जाने के लिए प्रशासन की ओर से सहमति नहीं मिलेगी वो लोग यहाँ से नहीं उठेंगे। क्या कहना है आपको इस पूरे मामले पर?
ये दो साल पहले जो आंदोलन चला था उसका सेकंड भाग है। हमारी कुछ मांगे तो उस वक्त मांग ली मान ली गई थी और बाकी जो मांगे थे उनको हमको छह महीने के अंदर कमेटी बना के और इसको लागू करने का वादा प्रधानमंत्री मोदी जी और मंत्रियों ने किया था। कमेटी द्वारा जो वादा किया गया था उसके दो साल बाद में भी आज तक उस पर कोई निर्णय नहीं है। और कर्ज मुक्ति की बात पर अमित शाह आप लोगों ने देखा होगा भी बार बार कह रहे ये तो जुमला था। यदि उद्योगपति के कर्ज माफी की बात आती है तो हाथों हाथ लाखों करोड़ माफ हो जाता है और किसानों का कर्जा माफी इनको जुमला लगता है।
चलिए, तो मनीष तो मनीष इनसे पूछिए कि ये कब तक बैठेंगे?
और आज हम
कब तक आप लोग यहाँ पे बैठेंगे? कब तक, जब तक ये सारा आक्रोश है जो आपका लगातार संख्या वृद्धि भी हो रही है, कब तक आप लोग यहाँ पे बैठे रहेंगे?
जब तक हमारी मांगे पूरी नहीं होगी और सरकार हमारी मांगे मान नहीं लेती तब तक हम यहीं डटे रहेंगे और आगे जाने की कोशिश करेंगे।
चलिए,
निश्चित तौर पर इनका स्पष्ट कहना है कि जब तक सरकार इन्हें यहाँ से आगे जाने के लिए सहमत नहीं होती या इनकी मांगे नहीं मान लेती है, आज शाम को जिस तरह से चंडीगढ़ के अंदर बैठक रखी गई है सरकार के साथ, जब तक इनका साफ तौर पर कहना है कि सरकार की तरफ से जब तक लिखित सहमति नहीं हो जाती है इनकी सभी मांगों को लेकर, तब तक किसान अपने घर वापस नहीं लौटेगा। जी
तो क्या मनीष ये ये सारा अपना इंतजाम करके आए हैं यदि लंबा बैठना पड़े तो?
जी बिल्कुल, अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने इनसे बात की तो इन्होंने बताया कि जिस तरह से जो पुलिस प्रशासन है वो इनके घर घर गांव गांव पहुंच रहा है, कुछ लोगों को नजरबंद करने तक की बात आई है सामने।
ओके ओके ओके,
और जो जहां तक इनके ट्रैक्टर ट्रॉली की बात चल रही थी कि ये ट्रैक्टर ट्रॉली के साथ दिल्ली कूच करेंगे, लेकिन पुलिस प्रशासन जो इनके गांवों तक बीट अधिकारी स्तर के जो मॉनिटरिंग हो रही है उसको लेकर जिनको ट्रैक्टर ट्रॉली का जो जब्त करने और आदि की कई बातें इन्होंने किसानों ने आरोप लगाए हैं। ऐसे में जो इनके ट्रैक्टर ट्रॉली थे वो गांव से यहाँ तक नहीं आए हैं, इसलिए ये सिर्फ अपने साथ के जो कपड़े थे वही लेकर यहाँ पहुंचे हैं।
जरूर।
लेकिन इनका साफ तौर पर कहना है कि जब तक सरकार के साथ इनकी सक्षम स्तर पर सहमति नहीं हो जाती तब तक ये लोग वापस घर नहीं लौटेंगे।
मनीष मनीष आप, कुलदीप आप और रमेश जी आप बने रहिए।
जी।
एक चंद पलों के लिए रुकता हूं, एक ब्रेक के लिए चंद पलों में वापस लौटता हूं। आज का मुद्दा जारी रहेगा। तो हम चर्चा कर रहे हैं कि राजस्थान में क्या परिस्थिति बनी है किसान आंदोलन को लेकर के और आज जो बातचीत होने वाली है उससे क्या कुछ हल निकल पाएगा। रमेश जी हमारे साथ बने हुए हैं। रमेश जी, अब आप आपके पास आना चाहूँगा कि आखिर इस मुद्दे का हल है क्या? मतलब एक दबाव तो बना दिया है किसानों ने, पुलिस ने रोक भी दिया है, किसान दिल्ली से अभी भी दूर हैं, लेकिन क्या आपको लगता है कि सरकार चुनाव को देखते हुए क्या कोई कुछ कदम ले पाएगी? बहुत दिल्ली में आपको बता दूं कि इस बात की बहुत जोरदार चर्चा है कि ये शायद हो भी सकता है।
मनोरंजन जी, आपको पता होगा जब 2021 में जब इससे पहले वाला जो आंदोलन शुरू हुआ था तो उस समय कृषि मंत्रालय की तरफ से लेटर आपने भी देखा होगा, मैं अभी वो मेरे पास है, वो पिछले वाला जिसमें 1 दिसंबर को कृषि मंत्रालय की तरफ से आया था और मंत्रालय में संजय अग्रवाल जी हैं, उन्होंने लेटर जारी करा था। उसमें 5 बिंदु हैं जिसमें MSP की हमने बात मान ली है, किसानों के ऊपर जो मुकदमे हैं वो तकरीबन तकरीबन मोटे मोटे जितने 4-5 जो इनकी मांग है वो उन्होंने मान ली थी। उसके बाद में क्या होना था, 22 का चुनाव होना था विधानसभा का उत्तर प्रदेश में, तो आनंद फानन में इन लोगों ने मान ली और वोट भी उनको मिल गया था। यही कमोबेश जिस तरीके से आप आशंका जता रहे हैं कि हो सकता बात मान भी ली जाए और हो सकता है बात मान लें, ये कह दें कि भाई एक लेटर हमने जारी कर दिया, लिखित में हमने आपको दे दिया और चुनाव संपन्न हो जाएगी, जब नई सरकार आ जाए, आ जाएगी तो हम लोग आपकी बात को पूरा मान लेंगे। लेकिन मुझे लग रहा है किसान इस बार यहाँ तक इस मुद्दे पे टिकेंगे नहीं। अब जिस तरीके से आज piyush goyal साहब जा रहे हैं, arjun munda जी जा रहे हैं, गृह राज्य मंत्री nityanand rai भी जा रहे हैं, और किसान ये भी कह रहे हैं कि हम इस स्तर के जो मंत्री हैं उनकी बात नहीं मानेंगे, हम प्रधानमंत्री या जो गृह मंत्री हैं उस लेवल का अगर कोई व्यक्ति आ जाएगा और हमें लिखित में दे देगा जवाब तो हम मान जाएंगे। तो ये सारी चीजें क्लियर हो गई हैं। तो इन चीजों को देखते हुए लगता नहीं है कि आज की जो बैठक है सफल हो। और रही बात किसानों के ऊपर जिस तरीके से चीजें ये आरोप लगाए जा रहे हैं कि किसानों ने सारे रोड सड़कें वगैरह घेर ली हैं, तो मुझे लग रहा है दो दिन से किसानों ने कुछ चीजों को कम कर दिया है। भटिंडा से एक टोली आने वाली थी बड़ी, और गंगा नगर संगरिया से भी बहुत लोग आने वाले थे, वो वहीं के वहीं रुके पड़े हैं सिर्फ आज की मीटिंग के लिए कि खुदा न खास्ता आज की मीटिंग में अगर कोई चीज कोई हल निकल आता है तो हम आंदोलन नहीं करेंगे। लेकिन ये चीजें सरकार की तरफ से बाहर नहीं आ पा रही हैं। एक तरफ तो सरकार कह रही है हम बात कर रहे हैं, बात के लिए हमारे मंत्री जा रहे हैं, और दूसरी तरफ से दिल्ली से जीटी करनाल रोड की अगर आप देखें, जो थानों में पुरानी जो गाड़ियां खड़ी हैं उसका रेला जा रहा है, वो लगाया जा रहा है, कंटेनर लगाया जा रहा है।
जी जी, वो वो हमारे रिपोर्टर ने दिखाया, वो हमारे हमारे सहयोगी रवि संजय शुक्ला ने दिखा
हाँ, वो वो रवि रवि से भी दिखा भी रहे हैं। तो ये क्या बदलाता है?
नहीं, हम हमने
एक तरफ तो आप बात करने के लिए कह रहे हो, दूसरी तरफ आप अपनी तैयारी को पूरी कर रहे हो। तो ये सारी चीजों को देख के वो कहते हैं हाथ कंगन को आरसी किया, पढ़े लिखों को फारसी किया। हर एक व्यक्ति समझता है, किसान भी समझता है कि उनके साथ में क्या होने वाला है।
लेकिन
लेकिन मनोरंजन जी, मुझे इस बार लगता है, क्योंकि हमने पिछले आंदोलन भी कवर करा और इस बार भी हम लोगों से बात कर रहे हैं, तो अभी एक किसान नेता से मेरी बात भी हो रही थी, किसान नेता ने कहा कि सरकार एक बात बिल्कुल नहीं बता रही है। हमने अगस्त दस अगस्त को एक लेटर हमने भेजा था कि शीतकालीन सत्र से पहले हमारी मांगे हो जानी चाहिए। उससे पहले जो एक और सत्र होने वाला था तब भी इन्होंने लेटर भेजा था कि हम हमारी मांगों को पूरा करा जाए, हमें विवश ना करें आंदोलन के लिए। सरकार ये बात नहीं बता रही है। इनकी तरफ से तीन लेटर जा चुके थे, तो उनपे कोई ना ही मीटिंग बनी ना कोई जवाब हुआ। अंततोगत्वा क्या हुआ, इनको विवश होना पड़ा आंदोलन के लिए। तो कई सारे ऐसे मुद्दे हैं जो सरकारों को सुलझाना है और सरकारों को क्लियर भी करना पड़ेगा देश के किसानों के लिए कि ये चीजें यहाँ पे हमसे गलतियां हुई।
जी
सरकार अपनी गलती मानने को राजी नहीं है, किसान सबसे ज्यादा अगर नाराज है तो इस बात से है।
ले,
जी।
लेकिन मैं नहीं, आपने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया इस पूरे मामले को, लेकिन जो दिल्ली की जो खबरें आ रही है वो वो इस ओर इशारा कर रही है कि शायद जो जैसा आपने कहा कि चुनाव का भी प्रेशर हो सकता है, वोट जो है वो वो काफ़ी कुछ जो है वो वो जो है करने के लिए नेताओं को बाध्य करता है। तो इस बात की चर्चा है दिल्ली में। उम्मीद करते हैं कि आज जो पाँच बजे की बैठक है उसमें कुछ न कुछ रास्ता निकलेगी, एक आशा की करण किरण जो है जरूर निकले। रमेश जी आपका, मनीष आपका और कुलदीप आपका, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया आज के मुद्दा में जुड़ने के लिए। तो आज के मुद्दा में मनोरंजन भारती को इजाज़त दीजिए, लेकिन कहीं जाइएगा नहीं। NDTV Rajasthan पे खबरों का सिलसिला लगातार जारी है।